Hello friends, मैं Keshav Kumar Dev nursing academy के इस नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे blood collection tubes and vials के बारे में, यानी हॉस्पिटल में जो ब्लड जाता है जांच के लिए उसमें हम लोग कौन कौन सा ट्यूब यूज करते हैं और कब कब यूज करते हैं। उससे पहले हम लोग दो इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में जानेंगे। पहला है Phlebotomy और दूसरा है phelbotomist. Phlebotomy का मतलब होता है patient के ब्लड स्पेसिमेन को कलेक्ट करना और डायग्नोसिस और रिसर्च के लिए लेबोरेटरी में भेजना, और जो पर्सन इस प्रोसेस को करता है उसको हम लोग phelbotomist कहते हैं। यानी patient के ब्लड को जो पर्सन कलेक्ट करता है उसको हम लोग phelbotomist कहते हैं। अब हम लोग एक एक करके सारे blood collection tubes के बारे में जानेंगे। पहला है पर्पल और लेवेंडर टॉप ट्यूब। इसमें जो एंटीकोगुलेंट पाया जाता है उसे edta कहते हैं। edta का फुल फॉर्म होता है ethylene diamine tetra acetic acid. इसमें जब हम लोग ब्लड कलेक्ट करते हैं तो उस ब्लड को कौन-कौन सा टेस्ट के लिए भेजते हैं, तो पहला है सीबीसी टेस्ट, दूसरा है ईएसआर टेस्ट के लिए भेजते हैं, तीसरा है H B A one C test के लिए भेजते हैं, मलेरिया पैरासाइट टेस्ट के लिए भेजते हैं, रेटिकुलोसाइट्स टेस्ट के लिए भेजते हैं, पैराथायराइड हार्मोन टेस्ट के लिए भी लेवेंडर टॉप ट्यूब में ही हम लोग ब्लड कलेक्शन को भेजते हैं। उसके आगे है रेड सेल फॉलेट टेस्ट और क्रॉस मैचिंग जब हम लोग करते हैं patient का, उसके लिए भी हम लोग लेवेंडर टॉप ट्यूब को ही यूज करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि इसमें edta anticoagulant के रूप में पाया जाता है, तो इसमें ब्लड कलेक्ट करने के बाद ट्यूब को कम से कम आठ बार ज़रूर हिलाएं ताकि edta के साथ ब्लड अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसमें हम लोग जो ब्लड लेते हैं वो तीन एम एल लेते हैं। नेक्स्ट है red top tube, जिसे प्लेन और क्लॉट एक्टिवेटर ट्यूब के नाम से भी जानते हैं। इसमें कोई भी एंटीकोगुलेंट प्रेजेंट नहीं होता है। इस ट्यूब में ब्लड और ब्लड सेरम ऑटोमेटिकली अलग हो जाता है क्योंकि कोई भी एंटीकोगुलेंट नहीं होता है तो ब्लड थक्का के रूप में जम जाता है। इसमें जब हम लोग ब्लड लेते हैं तो वो उसका क्वांटिटी सिक्स एम एल होता है। अब देखते हैं इसमें कौन-कौन सा टेस्ट हम लोग करते हैं। केमिस्ट्री टेस्ट करते हैं, इम्यूनोलॉजी टेस्ट करते हैं और सेरोलॉजी टेस्ट करते हैं। केमिस्ट्री टेस्ट में हम लोग enzyme, fats, electrolytes, proteins, vitamin और मिनरल्स के बारे में देखते हैं। इम्यूनोलॉजी टेस्ट में हम लोग एंटीबॉडी और पैथोजन को देखते हैं और सेरोलॉजी टेस्ट में हम लोग प्रोटीन के बारे में जानते हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम के द्वारा बनाया जाता है। अब एग्जाम्पल के रूप में सीधे सीधे समझें तो इसमें हम लोग L F T, K F T, sodium, potassium, chlorine वगैरह टेस्ट करते हैं।
नेक्स्ट है blue top tube. इसमें सोडियम सिट्रेट नामक एक एडिटिव पाया जाता है, जो एक रिवर्सिबल एंटीकोगुलेंट है। इस ट्यूब का यूज हम लोग कोगुलेशन स्क्रीन चेक करने के लिए करते हैं। जब हम लोग ब्लड लेते हैं तो इसमें दो दशमलव सात एम एल ब्लड कलेक्ट करते हैं। इसमें टेस्ट कौन-कौन सा किया जाता है? इसमें ब्लीडिंग टाइम को हम लोग चेक करते हैं, यानी बीटी टेस्ट करते हैं, पीटी टेस्ट करते हैं यानी प्रोथ्रोम्बिन टाइम को चेक करते हैं, एपीटीटी टेस्ट करते हैं, डी डाइमर टेस्ट करते हैं, आईएनआर टेस्ट को हम लोग इसमें करते हैं। नेक्स्ट है grey top tube. इसमें दो तरह के एजेंट पाए जाते हैं, पहला है सोडियम फ्लोराइड और दूसरा है पोटासियम ऑक्जेलेट। सोडियम फ्लोराइड एक तरह का एंटीग्लाइकोटिक एजेंट है जो ब्लड में ग्लूकोज को टूटने से रोकता है, और पोटासियम ऑक्जेलेट एक एंटीकोगुलेंट है की तरह काम करता है। इसमें जब हम लोग ब्लड कलेक्ट करते हैं तो सिक्स एम एल ब्लड इस वाइल में लेते हैं। इसमें टेस्ट कौन-कौन सा किया जाता है? इस ट्यूब का यूज हम लोग जनरली शुगर टेस्ट के लिए करते हैं, जैसे एफ बी एस यानी fasting blood sugar, R B S यानी random blood sugar, P P B S यानी post prandial blood sugar test करते हैं, और लैक्टेट का जांच भी हम लोग इसी वाइल में करते हैं। नेक्स्ट है येलो टॉप ट्यूब, जिसको जेल ट्यूब भी कहते हैं। इस ट्यूब को हम लोग एस एस टी नाम से भी जानते हैं। एस एस टी का मतलब होता है Serum Separating Tube. इस ट्यूब में दो तरह के एजेंट पाए जाते हैं, पहला है सिलिका पार्टिकल्स और दूसरा है serum separator. Silica particles blood cell को एक साथ क्लैंप करके रखता है और सेरम सेपरेटर प्लाज्मा को ब्लड सेल से अलग रखता है। जब हम लोग ब्लड इसमें लेते हैं, ब्लड सैंपल लेते हैं, तो उसका अमाउंट तीन से पाँच एम एल होता है। अब हम लोग देखते हैं इसमें टेस्ट कौन-कौन सा करते हैं। इसमें हम लोग सेरम एनालिसिस के लिए यूज करते हैं। यूरिया एंड इलेक्ट्रोलाइट का जो टेस्ट होता है वो भी हम लोग इसी में करते हैं। सी रिएक्टिव प्रोटीन इसी में जांच करते हैं। एल एफ टी भी कर सकते हैं, बोन प्रोफाइल भी कर सकते हैं, ट्रोपोनिन भी कर सकते हैं, ट्यूमर मार्कर टेस्ट भी हम लोग इसी में करते हैं। टॉक्सिलॉजी का जो टेस्ट होता है जैसे इथेनॉल वगैरह इसी में करते हैं। ड्रग लेवल भी हम लोग इसी में चेक करते हैं, जैसे कि पीसीएम, एस्पिरिन वगैरह वगैरह। इम्यूनोलॉजी टेस्ट इसी में करते हैं। नेक्स्ट है dark green top tube. Green colour का दो ट्यूब आता है, एक डार्क ग्रीन होता है और एक लाइट ग्रीन होता है। डार्क ग्रीन वाले में सोडियम हेपारिन पाया जाता है जो कि एक एंटीकोगुलेंट है, और इसमें हम लोग ब्लड जब कलेक्ट करते हैं तो उसका क्वांटिटी चार एम एल होता है। इसमें जनरली अमोनिया, इंसुलिन, रेनिन और एल्डोस्टेरोन टेस्ट करते हैं। और जो Light Green Top Tube होता है इसमें लिथियम हेपारिन पाया जाता है जो कि एक प्लाज्मा सेपरेटर है। इसमें जब हम लोग ब्लड लेते हैं, ब्लड सैंपल लेते हैं तो चार एम एल लेते हैं। इसमें जनरली हम लोग केमिस्ट्री टेस्ट करते हैं। केमिस्ट्री टेस्ट में फैट, प्रोटीन वगैरह आता है।
नेक्स्ट है Orange Top Tube. इसमें थ्रोम्बिन बेस्ड एक्टिवेटर होता है जो कि स्टैट सेरम टेस्टिंग को अलाउ करता है, यानी सेरम टेस्टिंग करना हो और एकदम तुरंत करना हो जस्ट, तो हम लोग Orange Top Tube का यूज करते हैं। नेक्स्ट है Pink Top Tube. इसमें edta एक एंटीकोगुलेंट होता है। यह वही edta है जो purple top tube में पाया जाता है। इसका यूज हम लोग ट्रांसफ्यूजन लैब में करते हैं। इसमें जब हम लोग ब्लड सैंपल कलेक्ट करते हैं तो वह छः एम एल होना चाहिए और इसका यूज हम लोग क्रॉस मैच, patient का ब्लड ग्रुप कौन सा है या फिर डायरेक्ट कॉम्ब टेस्ट के लिए करते हैं। नेक्स्ट है Black Top Tube. इसमें हम लोग ESR जांच के लिए इसका हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट है वाइट टॉप ट्यूब। इस ट्यूब का यूज हम लोग मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के लिए करते हैं। एग्जाम्पल के रूप में आप समझ सकते हैं, इसमें हम लोग PCR या फिर DNA एम्पलीफिकेशन के लिए इसका यूज करते हैं। आगे हम लोग देखेंगे order of draw क्या होता है, यानी जब हम लोग patient के शरीर से ब्लड लिए और उसे हम लोग एक से ज़्यादा ट्यूब में डालना हो, ठीक है, यानी कि मान लीजिए कि आपको रेड ट्यूब में डालना हो, ग्रीन ट्यूब में डालना हो और या और पर्पल ट्यूब में डालना हो, तो ब्लड एक सिरिंज के अंदर होता है। अगर आप लोग सबसे पहले पर्पल ट्यूब में मान लीजिए ब्लड को आपने डाल दिया, तो इसमें जो एंटीकोगुलेंट है वो सिरिंज के ऊपर लग जाएगा। उसके बाद अगर आप लोगों ने रेड ट्यूब के अंदर डाला तो रेड ट्यूब के अंदर भी वही edta आ जाएगा जो पर्पल ट्यूब के अंदर पाया जाता है। तो एक से ज़्यादा ट्यूब में अगर ब्लड को डालना हो तो एक order of draw हम लोग फॉलो करते हैं, यानी एक ऑर्डर फॉलो करते हैं, जिसमें अगर सबसे पहले ब्लू के अंदर ब्लड हम लोग डालते हैं, उसके बाद रेड, उसके बाद येलो, येलो के बाद लाइट ग्रीन और ग्रीन में डालते हैं, उसके बाद पर्पल, पिंक और ग्रे में डालते हैं। यानी एक ही ब्लड सैंपल को एक से ज़्यादा वाइल में डालना हो, रखना हो, तो हम लोग एक order of draw फॉलो करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और देव नर्सिंग एकेडमी को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो मिलते रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।